स्पॉटलाइट की अगली कड़ी में हम बात करेंगे नगर निगम पर्यावरण प्रबंधन सेवा समिति के अध्यक्ष nigamparsad SUJIT THAKUR JI से। ठाकुर जी, आपका स्टूडियो में आने के लिए बहुत बहुत नमस्कार।
आपको भी और सभी दर्शकों को बहुत बहुत नमस्कार।
सबसे पहला सवाल तो आपसे ये है कि आप ने बहुत एक जिम्मेदारी वाला पद संभाला है पर्यावरण प्रबंधन सेवा समिति का, और अब जबकि त्योहारों का मौसम शुरू हो गया है और दिल्ली की हवा फिर वही पुराने रूप में आ रही है, यानी कि उसका जो गुणवत्ता है वो कम है, तो इसके लिए क्या पराली ही जिम्मेदार है? क्योंकि अभी तक तो त्योहारों के मौसम में अगर हम ये कहें कि दिवाली या दशहरे पर पटाखों का इस्तेमाल ही हुआ, रामलीला का मंचन भी हो रहा, तो ये किस किसका प्रभाव है?
देखिए, इस बार तो वैसे प्रभु श्री राम जी की जो रामलीला होता था वो इस बार नहीं हो रहा है, और माता दुर्गा पूजन जो है उनकी भी बहुत रूपरेखा छोटा है, लेकिन हमारे जो जिम्मेवारी है डैम्स कमेटी की, उसके तहत मैं आपको एक जानकारी देना चाहूँगा।
नहीं हो रहा, छोटा है जी।
जो हमारे पास में एमसीडी में इतनी समस्या होने के बावजूद भी हम लोग अपने अधिकारी को ड्यूटी लगा रखें, रात को भी ड्यूटी कर रहे हैं जब कोई कहीं आग न लगाए।
जी
हमारे इंस्पेक्टर, जे ए, इन सभी को, एल आई को ड्यूटी लगी हुई है, और पानी का छिड़काव भी हम लोग इसको टंकी के माध्यम, टैंकर के माध्यम से करने जा रहे हैं। उत्तरी दिल्ली नगर निगम एक अपनी जो जिम्मेवारी है उसकी वो पूरी निभा रहा है। और मुझे भी जो ड्यूटी मिली यहाँ के बाद मैं कार्यक्रम अभी प्रीतमपुरा में ही है, ये पर्यावरण के ऊपर से हमारे सारे अधिकारी सब उसको निरीक्षण में आ रहे हैं।
जी।
तो लगातार हम लोग काम कर रहे हैं, हमारे मेयर काम कर रहे हैं, हमारे अस्थायी समिति काम कर रहे हैं, सब हम मिलके चाहते हैं जो दिल्ली किस प्रकार जो अभी ये प्रदूषण आ चुका है और समस्या बढ़ चुकी है, और ये दिल्ली से ज़्यादा बाहर से भी बढ़ रही है,
जी। कई महीनों से नगर निगम कर्मचारियों की अक्सर शिकायत रहती है कि उन्हें तनख्वाह भी, वेतन भी नियमित ढंग से नहीं मिल पाता, तो इसकी व्यवस्था कैसे होती है?
कि ये बड़ा दुर्भाग्य की स्थिति है जो हमारे पास दिन रात स्टाफ काम करते हैं, आठ घंटे की ड्यूटी होता है। कई बार हम लोग अगर बुलाते हैं जो भाई इस समय इमरजेंसी क्षेत्र में ये काम है, जैसे आपने अभी दुर्गा पूजन रामलीला के बात किया, ऐसे समय में वो लोग एक्स्ट्रा टाइम में भी आके काम करते हैं, उनका वेतन नहीं मिलता है। और वेतन नहीं मिलता है तो किसी का परिवार बगैर पैसे के तो चल नहीं सकता।
जी।
इसके लिए जो दिल्ली के सरकार मुख्यमंत्री हैं, एक तो अगर एमसीडी का खर्चा ज़्यादा, सारे हॉस्पिटल सारे सब कुछ उत्तरी दिल्ली नगर निगम के अंदर आता है और उनका होता है, आमदनी नहीं है। इस क्षेत्र में इतने कोई पॉश एरिया नहीं पड़ता, इतने कोई इंडस्ट्रीज से पैसे नहीं आते हैं, हाउस टैक्स से पैसे इतने ज़्यादा नहीं आते, फिर भी जो है उसमें कोशिश करके काम करने की कोशिश कर रहे हैं। और मैं ये कहना चाह रहा हूँ माननीय दिल्ली के मुख्यमंत्री जी से कि ये आपका पार्ट है ये एमसीडी या दिल्ली सरकार, ये एक दिल्ली प्रदेश का पार्ट है, अटूट अंग है, इसको चलाना ये माननीय मुख्यमंत्री जी का काम है देखना, क्योंकि जनता जो वोट दे रहा है वो पार्टी को दे रहा है, लेकिन वोट देने के बाद न तो मुख्यमंत्री किसी पार्टी के रहता है, न कोई पार्षद या मेयर किसी पार्टी का रहता है, और अधिकारी तो किसी पार्टी का है ही नहीं, अधिकारी तो सभी जनता का है और जनता के टैक्स के पैसे से उनको तनख्वाह मिलता है।
जी, बड़ा हिंदूराव अस्पताल के और एक अन्य अस्पताल के कर्मचारी भी अक्सर ये इसको लेकर के धरने पर उतारू हैं या आंदोलन कर रहे हैं कि उन्हें भी नियमित डॉक्टर्स को भी नहीं मिला, नर्सेज हेल्थ स्टाफ को नहीं मिला, इसका निवारण कैसे होगा?
कि जो बड़ा हिंदू राव है वो भी निगम में ही आता है, वो भी उत्तरी दिल्ली नगर निगम है।
जी।
मैंने जैसे आपको कहा हॉस्पिटल की चर्चा मैंने आपसे की, ये हमारे पास आठ हॉस्पिटल है निगम के पास।
जी।
ये सब एक ही चीज़ होती है। सफाई कर्मचारी को तो फिर भी हम दो महीने पर तनख्वाह दे पाते हैं, जो सबसे पहले हम सफाई कर्मचारी को देते हैं, उसका बाद जाके हम जो और भी डिपार्टमेंट के कर्मचारी हैं उनको देते हैं।
जी।
और अधिकारी को सबसे ज़्यादा लेट मिलता है, जो सीनियर अधिकारी है उनको तो सबसे ज़्यादा लेट मिलते हैं, लेकिन सफाई बहुत ज़रूरी है, इसीलिए सबसे पहले सफाई कर्मचारी को मिलता है और डॉक्टर को भी लेट मिल रहा है, पाँच पाँच महीने तनख्वाह डॉक्टर को भी लेट मिल रहा है। तो सरकारी डॉक्टर कोई प्राइवेट तो कर नहीं रहा, कहीं से पैसे आ जाएगा तो परिवार चलेगा, तनख्वाह देंगे तो परिवार चलेगा।
जी।
तो यही चीज़ जो है, मैंने क्या कहा, दिल्ली का जो एमसीडी है वो दिल्ली सरकार के अधीन है, वो कोई केंद्र सरकार के अधीन नहीं है।
जी।
और इसका बैठ के हल करना चाहिए, पार्षद को बैठाना चाहिए, सांसद को बैठाना चाहिए, विधायक को बैठाना चाहिए, मुख्यमंत्री जी को, सबको बैठ के इसकी किस तरह से हल हो। ये दिल्ली का जनता आपको इतने मतों से चुना है तो उसको सही व्यवस्था करके चलाएं।
मान लीजिए उत्तरी दिल्ली के पास राजस्व कम है तो वो दक्षिणी दिल्ली के क्षेत्र से आकर के पूरा हो जाता था या किसी के साथ एक्सेस होता था तो वो मिल जाता था। जब से ट्राइफ्यूजन निगम को तीन हिस्सों में बांटा गया है, क्या इसका कारण, समस्या का बढ़ने का कारण ये भी है क्या?
हाँ, दो दिल्ली का तो इसका फर्क पड़ता है, पूर्वी दिल्ली और उत्तरी दिल्ली को।
जी।
साउथ के अंदर में रेवेन्यू ज़्यादा है और वहाँ खर्चा कम है।
जब नहीं चाहता है
अब यहाँ क्या है, रेवेन्यू कम है और खर्चा ज़्यादा है, तो ये तो एक फ़र्क पड़ा है। लेकिन देखिए ये क्या होता है, जो घर के मालिक अच्छे होते हैं तो सबको समन्वय करके अपनी एक अच्छा सिस्टम बना के सबको चलाते हैं। एक बच्चा अगर कमज़ोर भी होता है तो उसके अच्छे ट्यूशन लगा के पढ़ाया जाता है।
जी। अच्छा जी जी, आप चौपाल संस्था से जुड़े हुए हैं, जो बिल्कुल जिसे कहते हैं कि आप झुग्गी बस्तियों में रहने वाले लोगों को आत्मनिर्भर बनाने के लिए, महिलाओं को सशक्त करने के लिए लघु ऋण दे करके उनकी दिनचर्या, जीवनचर्या को एक अच्छा काम कर रही है। वैसे ये जो लघु ऋण का कॉन्सेप्ट है, ये सबसे पहले चेकोस्लोवाकिया और हॉलैंड जैसे देशों में भी हुआ था कि समाज में निचले तबके के लोगों को किस तरह से सशक्त बनाया जाए। तो आपने एक बड़ा कार्यक्रम किया था, उसके बारे में हमें बताइए।
देखिए, मैंने एक सीख अपने बचपन से अपनी माँ बाप से देखा था। अगर कोई घर में कोई आता था तो खुद भूखा रहे और कोई आ गया तो उसको खिला देना। तो बचपन से मुझे वो संस्कार मिली है, नर सेवा नारायण सेवा। गरीब आदमी को अगर सेवा करेंगे तो ही आपको सही रास्ता मिल सकता है, क्षेत्र तब अच्छा हो सकता है। तो हमने इसी चौपाल इतना अच्छा कार्यक्रम कर रहे हैं, मैं उनके सभी ऑर्गेनाइजर को नमन करता हूँ, प्रणाम करता हूँ। उनके माध्यम से मैंने किया, मेरी कोई औकात नहीं है। हम तो एक, हमें भी आशा थी, इच्छा थी, जो ये इतने कार्यक्रम हैं और जो लोग देखो किसी को कितनों करोड़ रुपए दे दो और उनकी सही व्यवस्था नहीं हो, मानसिकता सही नहीं हो, तो कुछ नहीं कर सकते हैं, वो खा पी के बराबर कर देंगे। और जो लोग सही हैं, जिनको आगे बढ़ना है, माँ लक्ष्मी का कृपा होना है, तो पंद्रह हज़ार रुपये के चौपाल के माध्यम से जो मैंने ये ऋण देने का कार्यक्रम रखा, उसमें क्या है, पंद्रह हज़ार बहुत छोटी रकम है लेकिन बहुत बड़ी रकम है। अगर सही आप एक चाय की दुकान खोल देते हैं और पंद्रह हज़ार रुपये के पूंजी की दुकान से चाय की दुकान चल सकती है, और आप रोज़ उसको सही जगह पैसे खर्च करें तो दो चार पाँच महीने के अंदर में आप पंद्रह सौ रुपये महीना पर दे के आपके कर्जे भी उतर गए। एक साल में आपका पैसा ख़त्म, अगले साल आपको तीस हज़ार ये भी लोन मिल जाएगी। दूसरा नंबर, आप एक छोटी सी मैं उदाहरण चाय पान की दुकान की छोटी उदाहरण बताया, कोई सब्जी की दुकान खोल लेते तो मैं छोटी उदाहरण बताया, इससे आप आगे जाने में एक दो साल के अंदर अंदर आपको जो है ना अपने आप पे निर्भर हो जाएंगे, अपने आप आप सक्षम हो जाएंगे। तो ये काम करने में खुशी इसलिए होती है अगर ऐसे सौ लोग को मैंने जैसे ये अभी ऋण दिलाया है और अगले साल हमारा लक्ष्य है जो कम से कम दो सौ इक्यावन आदमी को हम ये ऋण अभी से बाद में लोगों को और पता लगा तो लोग आए, हम नहीं, तब तक तो सारी कुछ हो गई थी। तो अगले साल हमने दो सौ इक्यावन आदमी का लक्ष्य रखा है, जो दो सौ इक्यावन आदमी को हम अपने पाँव पे खड़ा कराएंगे।
तो दर्शकों, SUJIT THAKUR JI ने बताया कि दलगत राजनीति से उठकर दिल्ली के समस्याओं को निपटाने के लिए, इन चुनौतियों से निपटने के लिए दिल्ली सरकार और नगर निगम को समन्वय स्थापित होकर के काम करना होगा। और ख़ास बात यह है कि देश के हाशिए पर बैठे लोगों को आत्मनिर्भर बनाने के लिए जो भी प्रयास किए जा रहे हैं वो वाकई सराहनीय है। SUJIT जी, स्टूडियो में आने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद।